140 करोड़ हिंदुस्तानियों के लिए आज की सबसे बड़ी खबर आ ही गई। gyanvapi परिसर का दो दिन तक एएसआई सर्वे नहीं होगा। ठीक सुना आपने, एएसआई सर्वे पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। चूंकि मुस्लिम पक्ष सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया था और मुस्लिम पक्ष का यह कहना था कि कानूनी तौर पर एएसआई सर्वे कराना ठीक नहीं है, अपनी तरह से दलील पेश की गई। मुस्लिम पक्ष ने कहा कि हम सालों साल से इसी मस्जिद परिसर में वज़ू करते हैं, नमाज पढ़ते हैं और यहाँ की खुदाई तो किसी भी कीमत पर नहीं की जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने 24 जुलाई यानी सोमवार को वाराणसी की gyanvapi मस्जिद में एएसआई के सर्वे को लेकर के अहम बात कही। अ, सुप्रीम कोर्ट ने मस्जिद में एएसआई के सर्वे पर 26 जुलाई यानी दो दिन तक रोक लगा दी है, यानी बुधवार शाम 5 बजे तक ये रोक लगी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर इस दौरान, अ, मस्जिद कमेटी चाहे तो varanasi court के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट भी जा सकती है और वाराणसी की अदालत में मस्जिद में साइंटिफिक सर्वे का चूंकि आदेश दिया था, इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि अगर मुस्लिम पक्ष चाहे तो आप हाई कोर्ट का रुख कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई शुरू हुई, जब एएसआई की टीम gyanvapi में सर्वे कर रही थी, लगभग साढ़े तीन चार घंटे गुजर गए थे। सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत वहां पर किसी भी तरह की खुदाई पर रोक लगाई। थोड़ी देर के लिए कहा कि खुदाई पर रोक रहेगी लेकिन, अ, सर्वे पर स्टे नहीं देंगे। लेकिन 11:50 के आसपास ही कोर्ट ने सर्वे पर रोक लगाने का आदेश जारी कर दिया। और gyanvapi सर्वे कैसे किया जा रहा था, एक बार उसका पूरा प्रोसेस आपको मैं समझा देता हूं। सील जो वजू स्थल है उसको छोड़ करके बाकी सभी जगह का सर्वे किया जा रहा था। शुरुआती 3 घंटे के सर्वे में फीता लेकर के पूरे परिसर को नापा गया, मापा गया, जिसको हिंदी में कहते हैं कि पैमाइश की गई। 4 स्टैंड कैमरे लगाए गए। स्टैंड कैमरे, अ, जो प्रीमाइस है gyanvapi का, उसके 4 अलग-अलग कोने पर लगाए गए। इसमें एक-एक एक्टिविटी रिकॉर्ड की जा रही थी। जितनी भी कलाकृतियां हैं उनकी उम्र क्या है, अ, इसके बारे में जांच की जा रही थी। टॉर्च और बाकी लाइट की रोशनी कम पड़ गई। उधर मुस्लिम पक्ष ने सर्वे का बहिष्कार किया, पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट। हालांकि लगभग साढ़े तीन चार घंटे के आसपास का सर्वे हो गया है, सुबह 7 बजे से लेकर के 11 बजे के आसपास का। अ, जितने पत्थर लगे हुए हैं परिसर के अंदर, जितनी ईंट लगी हुई है, सभी की हाइट नापी गई है। 4 टीमें परिसर को 4 हिस्सों में बांट करके अपनी जांच कर रही थी। 43 मेंबर्स, लगभग, अ, 43 एएसआई के सदस्य gyanvapi परिसर के अंदर थे। और, अ, अ, जितने भी कमरे हैं, जो बरामदे हैं, इनके फोटो और वीडियोग्राफी की गई है। और टीम लगभग सुबह सुबह साढ़े छः बजे के आसपास ही पहुंच गई थी। हालांकि मुस्लिम पक्ष के वकील ने कहा कि हमने डीएम से कह दिया है कि हम सर्वे में शामिल नहीं होंगे। ये सर्वे, करने का जो पूरा प्रोसेस है ये भी अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है। एएसआई ग्राउंड पेनेट्रेटिंग रडार यानी जीपीआर या जियो रेडियोलॉजी सिस्टम या दोनों का इस्तेमाल करके सर्वे उसने करना शुरू कर दिया था। पुरानी इमारत और खंडहर के सर्वे में जीपीआर और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इसके ज़रिए ये पता लगाया जाए ईंट, पत्थर, दीवार, जो पिलर्स हैं या फिर जितने भी कॉलम हैं, इनकी उम्र आखिरकार कितनी पुरानी है। gyanvapi के सर्वे में भी इसी तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा था, लेकिन अभी दो दिन के लिए सर्वे पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से रोक लगाई गई है। अब फिर से आप बुधवार का इंतजार करें, शाम पाँच बजे के बाद, बुधवार यानी छब्बीस जुलाई शाम पाँच बजे के बाद क्या होने वाला है, इस पर हम बड़ा अपडेट आप तक पहुंचाते रहेंगे। नमस्ते।